और इसलिए गुजरात का समाज आज सरकों पे ख़ड़ा है, अंदोलन कर रहा है, अपनी लड़ाई लड़ रहा है। दो तीन उधारन देना चाहता हूँ, सरकार का काम रोज़गार देने का होता है, मुकाबला हमारा हिंदुस्तान का चीन से है, दुनिया सबसे बड़े देश है, या रोज़गार वहां जाएगा, या फिर रोज़गार यहां आएगा, यह देखिए, यह प्रेस के सब लोग करें, आपके हाथ में कैमरा है, इसके पीछे आप जड़ा देखिए, क्या इसके पीछे मेड इन चायना लिकाई है, मेड इन जहां भी हम जाते हैं कुछ भी करीदते हैं शर्ट, पैंट, कैमरा, कम्प्यूटर, उसके पीछे लिका होता है मेड इन चाइना, जब आप सेल्फी लेते हो, हर बार जब आप बटन दवाते हो, चीन के किसी युवा को रोजगार मिलता है, हम फोटो लेते हैं, चीन के युवाओं को फाइदा होता है, यह हिंदुस्तान की और गुजराच की सचाई है, मोदी जी मेकिन इंडिया की बात करते हैं, गुजराच में आज, तीस लाख बेरोजगार युवा हैं, तीस लाख, हर रोज हिंदुस्तान में, तीस हजार नई युवा रोजगार ढूनने निकलते हैं, मैं तेरोजगारों की बात नहीं कर रहा हूं, चौपिस घंटे में, तीस हजार नई युवा निकलते हैं रोजगार ढूनने, उन युगाओं में हर समाज के लोग होते हैं दलित होते हैं आदिवासी होते हैं पातिदार होते हैं अबीसी होते हैं हर समाज के लोग होते हैं और नरेंडर मोदी जी की सरकार 30,000 में से 24 घंटे में सरफ 450 को रोजगार दे पाती है अलपेश जी आप इनसे कह रहे हो